हालो एवरिवन आजे आपने जोई सूँ ए ट्रिपल लिस सब्जिक नी इंदर यूनिट नंबर थ्री यूनिट नंबर थ्री मा अल्रेडी आपने ब्याथी तौन जे इंपोर्टन टॉपिक छे एवी से आपने चर्चा करी छे लाइक सब कुथम आपने जोई होतु दिशी जनेरीटर यह से ख़कि तौनेटर हमने देखा था दीशी माटर के बारे में एंद उसके बाद हमने जो इंपोर्टन टॉपिक वह देखा था 3 फेस सब्सक्राइब सिस्टेम के जो एडवन्टीजिस हैं सिंगल फेस के कंपेर में वह हमने देखा था वह मोस्ट इंपो रॐनometer собственно वह है transformer light Q25 जो सुना है हम बोलते में बहुत बार मैं हमने सबी ने देखा ही है transformer eheen ध्यल्य ठीकल आवर का जो distribution होता है हमारे जो स्ट्रीट के अंदर हमारे मौहले के अंदर तो वहां पर कही ना कहीं एकאל व्यम्य रखा ही बल्स Amas इसने हमने देखा ही है तो एक ट्रांस्पॉमर की जरुरत क्यों पड़ती है में तो बात यह कि मैं आपको स्वाट में बताओ तो इलेक्टिकल पावर का जो जनरेशन है मनलब यहनों उत्पाधन ट्रांस्मिशन और उसका डिस्ट्रिबिशन यह जो है न उसके लिए डिफ्रेंट डिफ्रेंट वॉल्टेज चाहिए जनरेशन जो है वह ज्यादा वॉल्ट पर होता है यहाँ पर लिख्छा है 11 27 kv और 440 वाल्ट तो देखो हर एक जगह पर वाल्टेज जो है निफरन है तो टो कैसे हम करेंगे जो हमारा जो जन्रेशन होता है वहां से हम ट्रास्मिट करेंगे वहां से हम है ट्रास्मिशन के बाद करना पड़ेगा तो उसके लिए जो भी ज़रूरी जो वाल्टेज है आने के विग छहें खुब़ बज वगद आ रहें सो एन्य माझे है वड़ना त्रास्फोर्म और यूस्ट sır सुन्त तो मेन इंपोटंट टॉपिक चे चेह यहेट ट्रास्फोर्म और principle कि transformer जो work करता है वो concept principle पर work करता है तो simple line में लिखा देखो transformer mutual induction ना सिद्धान्थ पर करिया कर रहे चांद transformer is simply just works on a principle of mutual inductance अब mutual induction क्या है में तो देखो यहां पर क्या होता है एक दो कॉईल लेते हैं यह काईल A है देखो यह और यह कॉईल B है अब हम क्या करते हैं को के अंधर हम करण को pass करते हैं को वीच प्रवाग एक माती पास like यह में में फिंड्ली इन देखो ओके यहां पर लिखाया देखो फिगर में दर्साव्या मुझे गूचलो ए अने बी एक बीजारी नजीक राखवा मागल छे तो एक दुसरे के नजदीक रखी है गूचला ए माती प्रवापसार करवा मावे छे अनने तेने लिदे उत्पन थोतो फ्लक्स गूचला बी साते सं उनके साथ अब क्या करेंगे हम यह जो ए में से जो करण पास हो रहा है उसको हम चेंज करेंगे करण को हम क्या करेंगे चेंज करेंगे तो उसके साथ यह जो बी के अंदर जो फ्लक्स लिंक हुआ है वो भी क्या होगा चेंज होगा गेटिंग तो उसको क्या बोलते है इंड क्योंकि इसमें जो चेंज करते हैं एक अंदर तो उसकी एफेक्ट कहां पर पड़ती है बी के फ्लक्स के अंदर इसको भी बोलते हैं mutual induction कि actually coil ए में से करन्ट पास करते हैं उसके अंदर चेंज करते हैं तो जो भी flux प्रोडविस होता है वह बीक के अंदर लिंक होता है और बीके अंदर वह फ्लक्स चेंज होता है तो यह जो principle है उसके उपर transformer जो हमारा है वह काम करता है सो यहां पर जो बीक के अंदर जो है इंड्यूस होता है वाल्टेज इसको हम बोलते है एकवल डू क्या लिखते है capital M and d5 by dd अब देखो यह क्या है ए जे छे ए सुचे कोईल भी घुचडा भी नी अंदर जे आपड़ो यह में फ इंड्यूस था है वाल्टेज ए छे आबनो आ एम सुचे ए मूट्यल इंड्यूस के वाई छे बराबर अना d5 by dt नो मतलब सुचे 5 इटलेके flux तो flux मा थतो फेरफा नो दर टाइम साथे flux मा केटलो फेरफा थाई छे ए बतावे छे d5 by dt मराबर तो आज ए प्रिंसिपल छे ए आपड़े खुबज सारी रेते करवानों छे आहिए एकदम सौट मा लख्यू छे जुओ जो बे गुचला एवरी ते गोठोवा मा आवे के एक गुचला द्वारा उत्पन थतो चुम्बक्यों क्सेत्र मतलब क्या ए बीजा ने असर करे तो ए गुचला मा प्रवाहन मा फेरफार करवा थी तेना द्वारा उत्पन थतो फ्लक्स बीजा गुचला नी साथे संक्राई अने आने लिदे बीजा गुचला मा वीच चालक बड इंड्यूस थाई छे प्रवारा सिंपल एक सिद्धान छे मैं जे तमने समझाएव एच बड़ाबाचे के ब्या जे क्वाईल छे लेके गुचलू एनने आपने एक बीजा एमा करन आपड़ा फेरफार करेशू तो एनी साथे बीमा जे तमारा वाल्टेज अथवा तो फ्लक्स जे इंड्यूस थाई चे एमा कुचलू थासे फेरफार थासे बाबाचे बस आज सिद्धान पर आपनों ट्रांस्पोम माचे छे एक काम करेश अवा जो इंपोर्टन चे वो हे प्रिलिम्नरी कंस्ट्रक्शन एन्ट वरकिंग ओव ट्रांस्पोमर प्राथमी करचना आणे कारिया के एनू क्स्ट्रक्शन जे एकदम सिम्पल के वरीते करवा माँ आपने यू के वरीते छे आपने एक धियरी जो ही अदी तमने याद होई तो युनित नंबर 4 यहनं दो रेक्टिफायर तो रेक्टिफायर मा आपले स्टाटिक मा आपले संों मुगता ता ट्रांस्पोर्मर आका इन उप्षायर यहां सumber ड्रो गत ता त यह псих becomant है देखो यहां पर कि दारों के गुचला ए ने वीवन वीच दबन वारा अल्टरनेटिंग कि ओके सप्लाइ साथे जोड़ा मावाए छे अब यह तो कहां पर कनेक करना है वो हम बात में बात करते हैं पहले देखते हैं कि यह एक्चुल यह क्या है जो आपको दिख रहा है ना भी रेक्टेंगल जैसा तो वो क्या है देखो यहां पर कि ट्रांस्फोर्मर मां लेमिनेटेड कोर ना एक लिम पर मतलब यह जो है ना यह आपको दिखाई दे रहा है यह वाला यह कोर है वो लेमिनेटेड है राइट देखो यह बहुत सारी लेमिनेशन को इकटा करके ऐसे ऐसे बनाया गया है उसको तो वो जो है एक लेमिनेटेड कोर है उसकी जो लिम लिम किसको बोलते देखो यह लिम यह जो पाठान है यह उसको एक लिम बोलते इसको बोलते दूसरी लिम त तो एक लिम्ब पे एक ट्रांस्फोंवर जो है लैमेनेटेड उसकी जो ये एक लिम्ब है उसके उपपर N1 आटा वाड़ू गुच्छुडू means N1 number of wound के हुआ wire wound किया है बावण चे क्वाईल इल्ले आपड़े एक लिम्ब पर आपड़ा wire विटाड़ी सु केटली वार N1 टाइप N1 आटा फेर विशु बराबाचे H रिते आजे 20 लिम्ब चे एनी उपपर पन आपड़े H रितने wire ने आपड़े विटाड़ी सु बराबाचे conductor ने पर केटड़ी वार विटाड़ी सु तो के पाई N2 टाइप एल लेके N2 आटा ओके नंबर अब टन्स इंग्लिस मा बूल वेदा अपड़ा थे सु बोलाजे टन्स मतलब simply just wire is just wound around the limb 1 ओके for N1 नंबर अब टन्स and here for the limb 2 wire wound around the limb for N2 नंबर अब टन्स simple खबा पड़ी गई तो limb 1 बनने पर आपड़े गुछुल विटाड़ावानु छे वार बराबाचे पर केटला आटा लेवाना छे limb 1 पर अहिए N1 और अहिए N2 थेईगे वे आरलो अवेसु करवानु छे के आज आपने प्रथम गुछुलू छे तेहरें आपने शूं किये छे ए नाम आपिदीतू छे अन्ना बीजू छे यनू नाम स्रूंव आमस्रू आंपिव चे B तो आ ए जे कॉयल चे इहने आपने सु करें यहने कोनी साथ जोडीज़ू अपने क्या मरसे आपने आ बाइज गुचळा माती मरसे ञडवा गुचळा माती डॉर चवाने आड़ अड़ीज प्रवा पसाथ ठाई छे अने कोर मा अल्टरनेटिंग फ्लक्स फाई उत्पंध आईजे सो ये जो कॉईल है ए इनके साथ हम जब ये सप्लाई कनेक करेंगे वीवन तब क्या होगा उसके अंदर से करण पास होगा ये कॉईल ए में से और कोर के अंदर क्या प्रोड्यूस होगा फ्लक्स वो कॉनसे नेचर का होगा अल्टरनेटिंग मतलब इस टाइप का होगा राइट अल्टरनेटिंग फ्लक्स प्रोड्यूस होगा कोर के अंदर अब क्या होगा आप flux गुच्रा बी साथे संक्राई छे अन्य गुच्रा बी माँ विच चलक बर्ड इंड्यूस थाई छे means यह जो कोर के अंदर जो flux produce हुआ है that is linked with the coil to B okay and EMF is induced in a coil B कि इसके अंदर induced होगा है तो गुच्रा बी ने वाल्ट मिटर साथे जोड़ी तो induced थाई वाल्टेज माँ पर सकाई तो यहाँ पर यह जो coil B है उसको हम यह V2 जो है वाल्ट मिटर के साथ connect करेंगे तो कितना वाल्टेज यहाँ पर induced हुआ है कोईल B के अंदर वह हम measure कर सकते हैं ओके यह जो गूच्णू ए मतलब जो कौईल ए है उसको बोलते है प्राइमरी वाइंडी और गुच्णू भी मतलब कौईल वी जो है उसको बोलते है सेकंडरी वाइंडी ओके तो हम यह करते है secondary winding primary winding को हम क्या connect करेंगे V1 supply से connect करेंगे तो देखा यहां पर उसको नाम देते है ए और इसको बोलते है बी जो primary winding है ए उसके अंदर number of turns कितने है N1 secondary winding जो है B उसके अंदर कितने number of turns है N2 तो यहां पर जो भी वाल्टेज मिलेगा वो उसको क्या बोलेंगे V2 बोलेंगे और यहां पर यह जो है वो बताता है isolation यह दो कोईल के बीच में separation है वो बताता है राइट तो यहां पर लिखा हुआ है देखो कि जो गुचला B ना N2 आटा गुचला A ना N1 आटा थी ओचा होई बहुत इंपोर्टन टोपिक है यह अबी के गुचला B ना N2 आटा मतलब के यह N2 गुचला A ना N1 आटा थी ओचा होई मतलब N1 थी ओचा मतलब आर इतना N2 के बाच ओचा जे तो V2 नी किम्मत V1 कत्ता ओच होई से जेटला आटा वदार है तेटला वाल्टेज वदार एटलो यहां रागजू तो जो आ N2 मा नंबर अटा जे छे नंबर अप टन्स ए नंबर अप टन्स N1 कत्ता ओचा होई तो V2 जो आटा तो के वह होँसे तमारों ओच हो आर इतना V1 ग्रेटेज देन V2 मार्लब N2 ओच हो होँसे तो V2 पूण ओच हो होँसे यह वी जरीते मानिलो कि आ N1 जे छे नंबर अप टन्स ए ओचा होँसे अन्ने N2 वदार होँसे तो सुन तसे V1 वाल्टेज ओच होँसे अने V रीकान ओच होँसे जो होँसे तो रीकान ठीख मिसा फ apprendre कि संक्रीन तो्कहा अन्ने अन्ना संसे च待 कि ऊट कर सो डव छाञीते अन्तलब बहँसे मैं अन्ना इन आप खोन होँसे तो , और जाता होँसे खिवालन इस तर्व. जरी. व्लेसराद कि आवरे आप यह जिना वो भी ज्यादा हो जाएगा इसके गंपर में V2 के गंपर में तो ये V1 input में primary के साथ connect है V2 जो है वो secondary के साथ connect है तो ये हमें कम voltage मिला V2 तो ये transformer क्या करता है ये ज्यादा voltage में से कम voltage देता है तो उसको क्या बोलते है step down transformer बोलते है पता चला इसमें basic हमने देखा कि ये जो laminated core होती है उसके limb पे coil A है और दूसरे limb पे coil B है अब coil A पे हम supply देंगे तब उसके अंदर current पास होगा और core के अंदर flux produce होगा वो flux ये B के साथ link होगा तो उसमें EMF induce होगा simple सी बात है इस तरह से हम उसको symbolically हम represent कर सकते है transformer को और step down and step up transformer के से किसको बोलते है वो पता चला step up मतलब कम voltage को हम ज़्यादा voltage देता है transformer बीच में आता है तो और step down मतलब ज़्यादा हो उसको कम करने के लिए तो ये जो voltages है वो किस पे depend करते है ये number of turns होते है ये जो पहली जो winding है उसको बोलते है primary winding ये दूसरी है उसको बोलते है secondary winding मतलब प्राथ्मिक winding अनने dg छे ये द्वित्य गुचुडू winding ना आपने सुँँगे जो कोईल ने गुचुडू बराबर तो आ वाद थे येनी simple construction वीच है आपने जोई सुँ transformer कया टाइप ना आवे छे तो आमा सुँ important छे आज ये principle आपने जोईव ने transformer नो एकदम important छे आप पूछाए पूछाए याने पूछाए जो छे कितले बार पूछाए हो छे तो ये IMP है और दूसरी जो IMP चीज है वो है ये type of transformer आपने इंगलिस मा पने बता रूचाहि रूआ जो छे principle आख खुबज IMP चे अने आज ये छे type of transformer core type and cell type transformer ये दोनों का difference भी दिया हुआ है ये भी exam में आता है तो ये IMP question है core type and cell type transformer पर ही हम देखेंगे अभी so there are basically two type of transformer core type and cell type core प्रकान नों अने cell प्रकान नों तो ये वाच्चे सुँ फरक छे ये आपने जोई सूँ आ जे figure आपी छे figure H है आपनी core type आना जे बीजी figure छे H है आपनी cell type आप ये माँ सुँ डिफरेंस चे जोजो single phase core प्रकानना transformer मा मतलब के single phase जो core type का transformer होता है उसके अंदर core ने बे लिम होई छे बराबर छे आजे core छे ने येने बे लिम छे में लाइन टो करीछ अन्ने winding आ लिम पर आकड़ूती मा दर्साव्या मुझे विटाडवामा आवे छे मतलब जे winding जे छे कोईल छे गुचुडू ये लिम नी आसपासा विटावामा आवे छे जोवाई रिया ओके आकड़ू धेग्यू core टाइप येना पत्ती खबर पड़े के winding जे आ गुचुडू ये सुम होई छे core नी फर्ते होई छे अवे चेल टाइप नी फिगर जोए तो येमा सुम होई छे मेन सिंगल फेस सेल प्रकानना ट्रांस्पोमर मा मेन्स इना सिंगल फेस सेल टाइप ट्रांस्पोमर देर आरा थ्री लिम अहां केटली याथी बे अहां केटली आवसे त्रोन लिम देखाईचे 1,2,1 3 लिम देखाईचे वच्चना लिम पर प्राइमरी ये सेकनडरी बन्ये वाइनडिंग विटाडवा मावेचे सो ये जो मिडल जो है sonum उसके उपर प्राइमरी सेकनडरी दोनो जो वाइनडिंग है वो वावण की जाती यह सो मालूम पढ़े छे के को वाइंडिंग नी फर्तेश है मतलब कि यह जो को है न यह जो वाइंडिंग है उसके आसपास क्या है को है तो यह difference हो गया अभी दो difference तो यहांपे होई गये है गडी तो यहां पर difference दिया है वह important है तो आपको core type and cell type जो आता है तो यह आपको दो figure डो करो और उसमें क्या है वो आप point में बता दो और यह जो अभी difference दिया है ना difference के उपर से भी हमें theory लिखने तो लिख सकते है theory के उपर से भी हमें यह difference लिखना तो लिख सकते है तो यह बहुत important है तो देखो single face core औने cell प्रकारना transformer वच्चानों तफावत difference between single face core and cell type transformer तो दोनों के बीच में जे क्या difference है वो है तो limb नी संख्या आपने जो इस हूं पहल ला दो number of limb तो core type आप प्रथम जे चेए core type औने वीजू छे दे cell type so core type ने अंदर केटली limb होई छे 2 औने cell type ने अंदर केटली limb होई छे 3 तो एक difference देग्यो देन winding नी position एल लेकर आपने उजी गूचूडू छे coil एनी position कही जग्या आए छे तो आमा सुँ आसे तमारों core type मा winding ए लिम्ब नी बहर ना जब यह लिम्ब छे 2 बाबन ने एनी उपपर होई छे जया रहे आनी अंदर सुँ होई छे आजे वच्चे नी लिम होई छे ने एनी उपपर होई छे ओके then coil number 3 के आजे आपनों गूचूडू छे कई टाइप नो होई छे कोई तो आसमों होई छे तमारों core type मा cylindrical प्रकार नो होई छे and यह जो cell type का जो है उसके अंदर multilayer disc type का होता है देखो एक cylindrical होता है एक ही type का लेकिन यहाँ पे multilayer disc मतलब देखो यह यहाँ पे core layer दीख रहे है आपको अलग-अलग यह जो line drawer की है उसके left portion देखो अलग है राइट पोर्शन अलग है तो यहाँ पर जो core होता है ना स्वारी यह जो coil होती है वह multilayer disc type की होता है अब देखो core नंबर है उसमें चाल लिख्था है core and winding रिलेटिव स्थिगी मिन्स यह जो winding है and core एक दूसरे के साथ कैसे है relative position कैसी है उसकी तो देखो यहाँ पे क्या हमने बोला कि यह जो winding है वो लेम के असपास है वाइंडिंग को पत्ते चाने अंदर को यह जो यह जो winding है इसके आप आसपास क्या हो जागा को मनद पोर वाइंडिंग के पत्ते चाने अंदर को यह जो winding है फिप जो है वह है नेचरल कुलिंग नेचरल कुलिंग जो है वह कैसी होती है तो यह जो कोर टाइप होती है उसके अंदर नेचरल कुलिंग अच्छी होती है गुड और इसके अंदर जो है इतनी इफेक्टिव नहीं होती है क्योंकि यहाँ पे जो है ना वाइन्डींग पूर के अपास है तो नेचरल कुलिंग इंड realities होगी यहां पर वाइन निंग के असपास क्या है फोन है तो यहां पर इतनी अच्छीาม ब्रॉसर, नेचरल कूलिंग होगीलीग मेंटू सेर कीट निसंख्या सूर यहां टो है है कि मेगनेटीक हिए वह में यहां पर दो आईगी यहां पर यहा iba रेकाइगी यहां पकें य। टो लिकेज़ फ्लक्स जो है। वह यहां पर ज्यादा होगा। और लिकेज़ फ्लक्स जो है, वह स्यल टाइप में थोड़ा कम हो जाएगा। क्योंकि यहां पर यह कोडिक्स पास हें तो नेचरल कुलिंग अच्छे हो की लेकिन लिकेज भी ज्यादा होगा यहां पर नेचरल कुलिंग इत्नी इफक्रिट्व नहीं होगी लेकिन लिकेज कम होगा देन अप्लिकस forcément उप्यों को क्या था है छहती तो ये जो core type का transformer है वो कहाँ पर use होता है low voltage transformer बनावा माटे so to make the low voltage transformer and cell type transformer I use to make the high voltage transformer मुलब high voltage transformer ने बनावा माटे तो आपने या विगो तो माते core और cell type मां सोंसू होई ते लखवा नूछे तो कोई एक याद रखो बीजू याद रहे जासे अथवा तो आप figure याद रखो figure पत्ती पन आपड़ाथी गणा पॉइंट लखासे बराबर तो आप खुबज important theory छे कि कोर प्रकार और अने cell प्रकार न ट्रांस्पम भाव तो पुछाई तो पन आरे तेर तमाजू difference ना पुछाई तो आरे तना लखवानू आ फिगर कोड टाइप अने कोड टाइप माँ सुवाईंचे अ बद्दू लखे देवानू वन बाईवन पॉइंट वाईज अने आरे तना तमने difference पुछे तो आरे तना difference लखवानू टाइबल बनाईने बराबा चे ताहा खुबज IMP टॉपिक छे एक्जाम पॉइंट ओफ यू अने बीजो आप्टे जे जोयो आजे ट्रांसफर मन नो प्रिंसिपल अखास कर जों बराबा